अगर आपका अपना खुद का घर नहीं है, आप किराए पे रहते हैं और उस निशान को किराए के घर पे। आप सभी श्याम भक्तों को जय श्री श्याम। श्याम भक्तों कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करते हैं अच्छे ही होंगे। श्याम भक्तों, बाबा श्याम का जो निशान आप सभी को मिलता है, उस निशान को लाकर आपको क्या करना चाहिए और निशान में बंधा हुआ जो नारियल होता है उसका क्या करना चाहिए, आज इसी टॉपिक पर यह पूरा वीडियो है। वीडियो को लास्ट तक ज़रूर सुनिएगा, क्योंकि श्याम भक्तों, हालांकि हो सकता है आपको ये चीज़ पता होगी, परंतु ज्ञान को हमेशा अर्जित करना चाहिए, यानी ज्ञान लेना चाहिए, जिसके कारण से बाबा श्याम की महिमा आपको अधिक से अधिक मिल सके। तो श्याम भक्तों, बाबा श्याम का निशान जो होता है, बाबा श्याम के दरबार में जब हम बाबा श्याम को जाकर निशान अर्पण करते हैं तो वहाँ से हम निशान लेकर आते हैं अपने घर। परंतु उससे पहले आपको ये पता होना चाहिए कि जो निशान यात्रा होती है वो रिंगस से khatu धाम तक की यात्रा होती है। हालांकि इस यात्रा की कोई लिमिट नहीं है। ये यात्रा जो होती है श्याम भक्तों, ये आप कहीं से भी शुरू कर सकते हैं, परंतु शुरू करने से पहले बाबा श्याम के समक्ष जाकर संकल्प लेना पड़ता है, बाबा श्याम के समक्ष जाकर बोलना पड़ता है कि आप ये जो निशान यात्रा कर रहे हैं ये किस उद्देश्य के साथ कर रहे हैं। हालांकि श्याम भक्तों, आपने देखा होगा कि लोग कितने कितने दूर से पैदल चलते हुए बाबा श्याम के दरबार आते हैं निशान धारण करते हुए। तो उस निशान को अगर आप अपने घर के छत पे लगाएंगे तो उसकी महिमा अपरंपार होती है। श्याम भक्तों, बाबा श्याम का जो निशान होता है वो कई कारणों से बाबा श्याम को अर्पण किया जाता है, जिसमें से दो मुख्य कारण जो है वो मैं आपको बता देता हूँ। पहला कारण तो ये है कि बाबा श्याम से जब आप बाबा श्याम के दर्शन करते हैं, बाबा श्याम के बारे में आप समझते हैं और बाबा श्याम के पसंद नापसंद चीज़ को समझकर उसके बाद आपके मन में खुद भाव जगते हैं, आपके मन में श्रद्धा जगती है कि मुझे भी बाबा श्याम को ये निशान अर्पण करना चाहिए। तो ऐसे भाव के साथ बहुत सारे भक्त बाबा श्याम को निशान अर्पण करते हैं, जिनका कोई उद्देश्य नहीं होता, वो सिर्फ बाबा श्याम को प्रसन्न करने के उद्देश्य से निशान धारण करके बाबा श्याम के दरबार तक पहुंचते हैं और बाबा श्याम को वहां जाकर निशान अर्पण करते हैं। दूसरी बात यह आती है कि बहुत सारे ऐसे भक्त होते हैं जिनकी कोई मनोकामना होती है, जिनकी अर्जी होती है कि मेरा ये काम बने, विजय की यानी जीत की आकांक्षा रखते हैं, उनसे कहते हैं कि हे बाबा श्याम हमें भी जीत दिलाओ। और इसके साथ ही बहुत सारे ऐसे श्याम भक्त होते हैं जिनकी मनोकामनाएं बाबा श्याम पूर्ण कर देते हैं, जिनकी इच्छाएं बाबा श्याम पूर्ण कर देते हैं। तो ऐसे जो भक्त होते हैं, जब उनकी मनोकामनाएं पूर्ण होती हैं, जब उनकी इच्छाएं पूर्ण होती हैं, जब जब तक उनको विश्वास नहीं था कि उनकी मनोकामनाएं और इच्छा पूर्ण भी हो सकती है, और जब बाबा श्याम के दरबार में आए, बाबा श्याम से अर्जी अरदास लगाया, उसके बाद जब उनकी इच्छा पूरी हो जाती है तो बाबा श्याम को प्रसन्न करने के लिए, बाबा श्याम को खुश करने के लिए वहीं पर वो स्टार्टिंग में ही बोल के जाते हैं कि हे बाबा श्याम, अगर मेरी ये मनोकामना, ये इच्छा पूर्ण हुई तो मैं इतने दूर से यहाँ से यहाँ तक की ये यात्रा करूँगा या करूँगी। तो ऐसे भी बहुत सारे भक्त होते हैं जो बाबा श्याम को ये निशान इस तरह से बाबा के दरबार तक लेकर आते हैं और बाबा को अर्पण करते हैं। तो श्याम भक्तों, निशान यात्रा के कई सारे कारण हो सकते हैं, परंतु ऐसा माना जाता है कि अगर आप निशान यात्रा बिना कारण या बिना किसी लाभ के, बिना स्वार्थ के बाबा श्याम को अर्पण करते हैं तो बाबा श्याम की महिमा तो ऐसे ही बन जाती है आपके ऊपर। तो श्याम भक्तों, बहुत सारे लोग ये प्रश्न पूछते हैं कि निशान यात्रा कब करनी चाहिए। तो निशान यात्रा का कोई समय सीमा नहीं है कि इस समय से इस समय तक ही करनी चाहिए। निशान यात्रा आपकी श्रद्धा पर निर्भर है, आपकी भक्ति पर निर्भर है, आपके भाव के ऊपर निर्भर है कि आप निशान यात्रा कब, कहाँ और कैसे स्टार्ट करना चाहते हैं। बहुत सारे लोग बोलते हैं कि यहाँ से निशान यात्रा करो, यहाँ तक करनी चाहिए, तभी पूर्ण मानी जाती है। ऐसी कोई बात नहीं है। निशान यात्रा जो होती है आपके श्रद्धा और भक्ति भाव पर निर्भर करती है। आप निशान यात्रा चाहे तो तोरण द्वार से बाबा श्याम के दरबार एक किलोमीटर की यात्रा भी कर सकते हैं और चाहे तो आधा किलोमीटर की भी यात्रा बाबा के दरबार तक कर सकते हैं। बाबा श्याम सिर्फ भाव देखते हैं आपके अंदर कि आपके भाव कैसे हैं। अगर वो भाव एक परसेंट भी सच्चे होते हैं श्याम भक्तों, तो बाबा श्याम को आपका वो निशान को ग्रहण कर लेते हैं। श्याम भक्तों, ये तो हो गई निशान यात्रा की बात। अब निशान यात्रा किसे करना चाहिए, किसे नहीं करना चाहिए, तो निशान यात्रा देखिए श्याम भक्तों कोई भी कर सकता है, परंतु ये देख लेना है कि उनकी स्वास्थ्य की स्थिति सही है या नहीं है। ऐसा नहीं है कि हाई बीपी बना रहता है, लो बीपी बना रहता है और वो निशान पकड़ के चल दिए, उन्होंने कहीं सुन लिया कि बाबा श्याम की महिमा बनी रहती है। देखिए बाबा श्याम बालाजी महाराज की कृपा तो हम पे बनी ही बनी रहती है, परंतु अपना जो स्वास्थ्य है पहले डॉक्टर से कंसल्ट कर लें कि इतनी जो लंबी यात्रा है आप कर पाएंगे या नहीं कर पाएंगे। सब कुछ कंसर्न करने के बाद ही आपको उस यात्रा को करनी चाहिए। तो श्याम भक्तों, निशान यात्रा के दौरान आप जगह जगह रुक भी सकते हैं और निशान को जो आप धारण करते हैं, यानी कि मनौती वाले नारियल के साथ अगर आप धारण करते हैं तो उस नारियल को ले जाकर बाबा श्याम के दरबार में अर्पण भी कर सकते हैं, तो बाबा श्याम की कृपा बनी रहती। तो श्याम भक्तों, जैसे कि आप सभी khatu धाम जाते हैं और वहां से अगर आप कोई निशान लेकर आते हैं या निशान में लगा हुआ नारियल लेकर आते हैं तो उसके बारे में बात कर लेते हैं। khatu धाम से वो निशान को लेकर आए तो निशान को लेकर आने के बाद सबसे पहले आपको घर में लाने के बाद निशान की पूजा कर लेनी चाहिए। हालांकि श्याम भक्तों, वो जो निशान आप लेकर आए हैं उसकी पूजा ऑलरेडी हो चुकी है, बाबा श्याम को अर्पण हो चुका है, उसके अंदर चमत्कारिक शक्तियां ऑलरेडी हैं। परंतु श्याम भक्तों, जब आप अपने घर में किसी चीज़ को लाते हो, बाबा श्याम के दरबार से लाई गई चीज़, तो उसकी पूजा अवश्य कर लेनी चाहिए। इसमें श्याम भक्तों निशान होता है, बाबा श्याम की मोरछड़ी है, बाबा श्याम का जो इत्र है जो प्रसाद के रूप में आपको मिली है, ऐसी चीज़ जो बाबा श्याम के दरबार से आप लेकर आते हैं तो अपने घर के मंदिर में रखने के बाद आप वहाँ पर puja paath कर लीजिए। जैसे कि आप नॉर्मली puja paath करते हैं, घी का दिया जलाते हैं, पुष्प अर्पण करते हैं, गंगा जल जो होता है हाथ में लेकर संकल्प लेते हैं कि हम आपका निशान लेकर आए हैं बाबा श्याम, हमारे घर पे सदा दया दृष्टि बनाए रखिएगा, हमारे साथ सदा विराजमान रहिएगा, हमारे घर को बुरी दृष्टि से बचाइए, बुरी नज़रों से बचाइएगा। इस प्रकार से जब आप निशान को लेकर संकल्प लेने के बाद और निशान की जब आप puja paath भली भांति से कर लेते हैं तो उसके बाद आपको उस निशान को क्या है अपने घर के छत पर लगा देना चाहिए। जो आप निशान घर के छत पे लगाएंगे, बहुत सारे लोग स्टील जो पर्दा टांगने वाले स्टील के डंडे होते हैं उसमें लगाकर निशान घर के छत पे लगा देते हैं। बहुत सारे लोग अलग-अलग चीज़ों में, पाइप में या जो उन्हें मिल जाए उस चीज़ में लगाकर बाबा श्याम के निशान को लगा देते हैं। तो ऐसी भूल बिल्कुल भी ना करें। श्याम भक्तों, आप सभी ने देखा हो कि जब घर का छत होता है, छत के ऊपर बहुत सारी सरियाँ वगैरह निकली रहती हैं ऊपर कंस्ट्रक्शन होने के लिए, तो कई सारे लोग क्या करते हैं उसी सरिया में निशान को लगा देते हैं। ऐसी भूल भूल के भी ना करें। श्याम भक्तों, इसका मतलब ये है कि आप उस निशान का सम्मान नहीं कर रहे हैं, आदर नहीं कर रहे हैं, क्योंकि बाबा के दरबार से यानी कि जिसने उस निशान को वहाँ अर्पण किया होगा, चाहे आपने किया चाहे किसी और ने किया, आप उसका उस निशान को लेकर अपने घर में आए हैं तो उसका सम्मान ज़रूरी है। और सम्मान अगर आप करेंगे तभी आपको सम्मान मिलेगा, आपके घर को सम्मान मिलेगा और बाबा श्याम की दया दृष्टि आपके पूरे परिवार पे बनी रहेगी। तो बाबा श्याम का जो निशान हम लेकर जब घर में आते हैं तो निशान का सिर्फ कपड़ा होता है, उसके साथ डंडा नहीं होता है। तो उस डंडे का इंतज़ाम आपको करना है। तो उस डंडे का इंतज़ाम आप कहाँ से करेंगे? आप अपने नज़दीकी श्याम बाबा के मंदिर चले जाइए, वहाँ पर बहुत सारे लोग निशान अर्पण करते हैं। तो वहाँ क्या करते हैं पुजारी जी महाराज निशान को अलग कर देते हैं, डंडे को अलग कर देते हैं। तो वहाँ से अगर आपकी व्यवस्था बन जाती है तो वहाँ से आप डंडा लाकर उस निशान में लगा सकते हैं जो आप लेकर आ चुके हैं। और अगर आपकी वहाँ व्यवस्था नहीं बन पाती है तो आपको बता दूं, जिससे हम मकड़ी का जाला निकालते हैं उसमें आपने देखा होगा काफ़ी लंबा और पतला स्टिक लगा रहता है, डंडा लगा रहता है जो कि बांस का ही होता है। तो वो आप मार्केट से ख़रीद के ला सकते हैं। हालांकि 30, 35, 40 रुपए का आपको वो डंडा मिल जाता है और जितने का भी मिले उस डंडे को लाने के बाद उसमें से जाला वाला जो है वो निकाल दीजिए। उस डंडे को लाकर श्याम भक्तों क्या करना है, उस पर गंगा जल छिड़क कर उसमें आप रोली सिंदूर वगैरह जो है आप थोड़ा सा गीला करके सिंदूर को आप लगा दीजिए। और लगाने के बाद बाबा श्याम को प्रणाम करके आप जो निशान बाबा के दरबार से लेकर आए हैं उस निशान को उस डंडे में लगाकर आप अपने घर के छत के ऊपर लगा दीजिए। यानी श्याम भक्तों, आपका खुद का घर है तो आप अपने घर पर ऐसी जगह लगाइए जहां से वो निशान अच्छी तरह से फहरा सके।
दिख सके, सामने से कोई भी आ रहा जा रहा वो दिख सके कि baba shyam ka nishan यहाँ पर लगा हुआ। परंतु श्याम भक्तों, मैंने अक्सर ये देखा है कि बहुत सारे श्याम भक्त तो लगा तो लेते हैं, बहुत सारे लोगों के घर के छतों पे निशान लगे तो रहते हैं, परंतु बहुत सारे मैंने देखे हैं किसी का निशान फटा हुआ है, किसी का निशान उलझ गया है, किसी को कोई मतलब ही नहीं, उन्होंने एक बार निशान लगा दिया, उनका काम खत्म हो गया। कभी आज तक ऊपर जाके यानी कि छत पे जाके कभी baba shyam की पूजा नहीं की, यानी कि घर में जो पूजा कर रहे हैं वो तो कर ही रहे हैं, परंतु यानी एक धूपबत्ती यानी पुष्प वगैरह कुछ भी नहीं चढ़ाते हैं, वो निशान बस ऐसे ही फहराता रहता है। यानी श्याम भक्तों, उस निशान को देखकर ऐसा मानो प्रतीत होता है कि इन्होंने सिर्फ अपने घर के रूप संवारने के लिए चारों तरफ निशान लगा दिए हैं। हालांकि बहुत सारे लोग कहते हैं कि कितने निशान लगाए, तो निशान लगाने के लिए आप कितने भी लगा सकते हैं अपने घर की छत पे। बहुत सारे लोग बोलते हैं एक ही निशान लगाना है, दो ही निशान लगाना है, ऐसी कोई बात नहीं है। निशान आप अपने घर पर लगा सकते हैं, परंतु अगर आप बहुत सारे निशान लगाते हैं तो इसका मतलब ये है कि आप प्रदर्शन कर रहे हैं, आप दिखावा कर रहे हैं, तो ऐसे लोगों पर baba shyam की कृपा नहीं बनती है। इसलिए श्याम भक्तों, हमें बहुत सारे निशान नहीं लगाना चाहिए, एक ही निशान लगाना चाहिए और एक ही निशान लगाने के बाद उसकी हमें सेवा भाव करनी चाहिए, पूजा अर्चना करनी चाहिए। अगर निशान कहीं से फट जाता है, आपको लग रहा है कि निशान खंडित हो चुका है, तो कोशिश करिए जल्द से जल्द आप बाबा के धाम जाएं, khatu धाम जाएं और वहाँ से दूसरा निशान लेकर आएं और उसके बाद उस निशान को उस डंडे में लगाने के बाद पुराना वाला निशान निकाले। और पुराना निशान निकालने के बाद आपको क्या करना चाहिए, उस निशान को लेकर आपको किसी गौशाला वगैरह जो रहती है, जहाँ गाय वगैरह बंधी रहती है, गौशाला के छत वगैरह में जाके आप बांध सकते हैं या उस निशान को आप विसर्जित कर सकते हैं। तो श्याम भक्तों, इस प्रकार से आप अपने घर के छत के ऊपर निशान लगाएंगे तो उसकी पूरी देखभाल करनी है और उसी तरह से पूजा करिए जिस, जिस प्रकार से हम सूर्य नारायण को जल चढ़ाते हैं छत पर और उनकी पूजा भक्ति भाव करते हैं, उसी प्रकार से जो निशान आपने लगाया है अपने घर के छत पर, तो वहाँ पर भी आप दो पुष्प चढ़ाइए, उनको जल अर्पण कर सकते हैं और उन्हें प्रणाम कर सकते हैं। इस तरह से baba shyam से हर दिन बोल सकते हैं, baba shyam ऐसे ही विराजमान रहना ना मेरे घर पर। तो इस प्रकार से आप उनसे विनती कर सकते हैं। तो श्याम भक्तों, आप देखेंगे कि जो लोग ऐसा करते हैं, baba shyam के निशान की सम्मान करते हैं, puja paath करते हैं और इस तरह से baba shyam को मानते हैं, तो baba shyam उसकी, उसकी हर मनोकामनाओं को पूर्ण करते हैं और सदा उनके घर पर विराजमान रहकर बड़े से बड़े संकटों को दूर कर देते हैं। श्याम भक्तों, इसके अलावा जो baba shyam के दरबार से मिला हुआ नारियल है वो क्या करना है, अगर आप निशान के साथ नारियल भी मिला है तो उस नारियल को एक लाल कपड़े में लपेट कर और उसे उसी प्रकार से जब आप निशान की पूजा कर रहे होंगे उसी समय उस नारियल की भी पूजा हो जाएगी। तो उस नारियल को लेकर आप अपने घर की तिजोरी में, जहां आपका धन वगैरह रखा रहता है, उस जगह में आपको उस नारियल को रख देना है, क्योंकि बाबा के दरबार से मिला हुआ है और वो एक श्रीफल कहलाता है। और देखिए श्याम भक्तों, जो नारियल जो भक्त लोग बाबा को दरबार में चढ़ाते हैं, उनकी हर तरह की मनोकामनाएं होती हैं, हर तरह की इच्छाएं होती हैं। इस नारियल को प्रसाद के रूप में आपको मिला है तो इस नारियल को आपको अपने घर में अलमारी में किसी जगह स्वच्छ स्थान पर रख सकते हैं। आप में से बहुत सारे श्याम भक्त पूछते हैं कि क्या इस निशान को हम अपने दुकान में लगा सकते हैं, तो श्याम भक्तों अपने दुकान में भी लगा सकते हैं। जहाँ पे आपने पूजा का स्थान बनाया हुआ है उस जगह में आप उस निशान को इसी प्रकार से डंडे में लगाकर आप खड़ा कर सकते हैं, वहीं दुकान में रख सकते हैं। दुकान के बाहर ऊपर भी छत बना है, उसके ऊपर भी छत बना है, तो जाकर आपको एकदम सबसे टॉप फ्लोर पे लगा देना है, ऐसा कोई बात नहीं है। आप अपने दुकान के साइड से अगर कोई जगह हो तो वहाँ पर भी इस तरह से टांग सकते हैं, जो आने जाने वालों को दिख सके और आपको दिख सके। उसकी हर रोज़ पूजा करनी है। ऐसी जगह लगाइए कि कोई उस निशान के साथ छेड़खानी ना कर सके। बहुत सारे ऐसे लोग होते हैं जिसकी आदत होती है निशान के ऊपर कुछ डाल दिया, झूठा डाल दिया, तो इस तरह से ऐसी जगह ना लगाएं। जैसे कि मान लीजिए हमने सड़क की तरफ ऐसे मुंह करके लटका दिया निशान को। बहुत सारे ऐसे जो लोग होते हैं जो भगवान की puja paath नहीं करने वाले, दूसरे धर्म के होते हैं, कभी कभार हंसी मस्करी में ऐसे निशान पर कुछ डाल दिया, कुछ फेंक दिया, तो इस तरह से थोड़ा सा सही नहीं होता है। इसलिए निशान को या तो अपने दुकान में ही आप स्टिक में लगाकर खड़ा कर दें, या आप उस निशान को ऐसी जगह लगाएं, यानी बिना स्टिक के आप इस तरह से निशान को फहराते हुए भी आप उसको इस तरह से फिक्स कर दें कि वो निशान जैसे दीवार के पीछे लगा हुआ है, आगे मंदिर है, नहीं तो मंदिर के नीचे में निशान को लगा दिया, इस तरह से भी आप उस निशान को लगा सकते हैं। baba shyam का निशान है, आप कहीं से भी किसी भी तरह से दर्शन कर सकते हैं, निशान का, निशान की पूजा कर सकते हैं। हालांकि श्याम भक्तों, बाबा श्याम को सरल और सहज भक्तों की ज़रूरत है। जो सरल और सहज होते हैं बाबा श्याम उन भक्तों के ऐसे ही काम बना देते हैं। और अगर आपका अपना खुद का घर नहीं है, आप किराए पे रहते हैं और उस निशान को किराए वाले घर में लगाए हैं, तो बाबा श्याम आपका जल्द से जल्द अपना घर भी बनवा देंगे। ऐसी बाबा श्याम की महिमा है, ऐसे बाबा श्याम की कृपा है। तो एक बार आप ट्राई कर सकते हैं, बाबा के दरबार से निशान लेकर आइए और अपने घर में ज़रूर लगा सकते हैं। अब बहुत सारे श्याम भक्तों ऐसे भक्त होंगे जो ये पूछेंगे क्या हम अपने नज़दीकी श्याम बाबा के मंदिर से निशान लेकर आ सकते हैं। तो देखिए, निशान तो निशानी होती है, बाबा श्याम तो एक ही है। ऐसा नहीं कि आपके घर के पास वाले श्याम बाबा अलग हैं, khatu धाम वाले अलग हैं। हालांकि सब उन्हीं का स्वरूप है मानकर वहाँ पर पूजा किया जाता है, पाठ किया जाता है। तो आप निशान कहीं से भी लाए, चाहे नज़दीकी श्याम बाबा के मंदिर से लाएं या khatu धाम से लाएं, सबकी पूजा वैसे ही करें जिस प्रकार से आप करते आ रहे हैं। श्याम भक्तों, इस वीडियो के अंत में आपको एक चीज़ और बता दूं, अगर बाबा श्याम की निशान यात्रा आप करना चाहते हैं तो निशान यात्रा तो आप करिए ही करिए, साथ में निशान का जो साइज होता है अपने हिसाब से आप छोटा बड़ा जैसा भी साइज है आप अपने घर में ही उस निशान को बनाकर बाबा श्याम को अर्पण कर सकते हैं और अर्पण करने के बाद यानी कि उन्हें दिखाकर उस निशान को अपने घर में ही लाकर यानी घर के मंदिर में भी लगा सकते हैं। छोटा होगा तो अपने घर के मंदिर में भी उस निशान को लगा पाएंगे। तो होपफुली श्याम भक्तों आपको पूरी जानकारी मिली होगी। अगर इस वीडियो से रिलेटेड कोई और जानकारी चाहिए तो कमेंट बॉक्स के जरिए हमें बता सकते हैं। मिलते हैं एक नए वीडियो में, तब तक के लिए आप सभी श्याम भक्तों को जय श्री श्याम।